तुम कुछ भी कहो महेश, मुझे तो ऐसा लगता है इस हवेली में कुछ ना कुछ जरूर है। पहले माइकल मारा गया और अब सुनील लापता है।
बाप रे, कितनी खौफनाक हवेली है।
मैंने अभी भी उस लोहे के बुत को चलते हुए देखा है।
और अब एक एक करके तुम सबकी कब्रें यहाँ बन जाएंगी। नहीं, रुक जाओ बेटे, ये गलती मत करना।
ये आवाज कैसी थी? क्या है इस दरवाजे के नीचे?
मैं जो कह रहा हूं, इस क्रॉस के नीचे दबी हुई वो शैतानी ताकत है जो बरसों से दफन होकर भी जिंदा है। ये वही शैतानी ताकत है जिसने तुम्हारे साथियों की जान ली। लेकिन अगर किसी ने उस क्रॉस को दरवाजे से हटा दिया तो शैतान कैद से आजाद हो जाएगा। हम सब मारे जाएंगे, कोई जिंदा नहीं रहेगा, कोई जिंदा नहीं रहेगा।
पुरानी हवेली, इस नाम में ही एक खौफ है, एक रोमांच है। जैसे ही अंधेरी रात में इस हवेली के पास से जब कोई गाड़ी या कार गुजरती है, एक बुरी शक्ति के प्रभाव से वो कार क्षतिग्रस्त हो जाती है। ये फिल्म ramsay brothers की ओर से भूतिया फिल्म प्रेमियों को उन्नीस सौ नवासी की एक तोहफा थी। एक सुनसान जंगल के बीच में एक परित्यक्त महल या हवेली, जहां एक प्रेग्नेंट औरत और उसका पति उनके गाड़ी खराब हो जाने के वजह से ठहरता है, वही हवेली जहां एक दुष्ट आत्मा भटकती है। उस दंपत्ति के साथ मौजूद एक मिशनरी के नन ने वहां बच्चे को जन्म देने से मना करती है, बार-बार विरोध करता है, लेकिन उस दंपत्ति की मजबूरी के वजह से वहां एक बच्चे का जन्म होता है और महल में भटकता उस शैतान का नापाक आत्मा उस नवजात शिशु पर प्रवेश कर जाता है। उस दुष्ट आत्मा को अपने हैवानी कारनामे को अंजाम देने के लिए एक पार्थिव शरीर मिल जाता है। बच्चे के जन्म देते समय उस औरत की तो मृत्यु हो जाती है, लेकिन वो आदमी को अपनी गलती का एहसास होता है और शैतान को हवेली के ठीक नीचे एक गुप्त कोठरी के तहखाने में वो बंद कर देता है और उसके दरवाजे पर प्रभु यीशु या ईसा मसीह के मूर्ति के एक जंजीर से जकड़ कर ताला लगा देता है। जीसस के प्रभाव के वजह से वो शैतान उस तहखाने से बाहर नहीं निकल सकता, लेकिन उसके दुष्ट और शैतानी शक्ति हवेली में फैल जाता है। उस शैतान का बुरा प्रभाव उस हवेली के इर्द गिर्द घूमता है और अगर कोई मुसाफिर जाने अनजाने हवेली में घुस जाता है तो वो खून का प्यासा शैतान उस व्यक्ति या व्यक्तियों को अपने ही हाथ से या किसी भी दूसरे तरीके से बड़ी भयानक तरह से मार डालता है। फिल्म की हीरोइन है एक करोड़पति लड़की अनीता, जो एक मामूली फोटोग्राफर सुनील से प्यार करता है। अनीता के कुछ रिश्तेदार जायदाद के लिए अनीता के खिलाफ एक भयानक साजिश रचता है, जिसके बारे में अनीता संपूर्ण अनजान है। घटना के प्रवाह से अनीता, उसके प्रेमी सुनील और उसके कुछ दोस्त घने जंगल के किनारे उस शापित हवेली में पिकनिक मनाने के लिए बस में लंबा सफ़र तय करने के बाद पहुंचता है। हवेली में प्रवेश करते बाद एक रहस्यमय बूढ़े या बुजुर्ग व्यक्ति ने उन लोगों को तुरंत हवेली छोड़ने की सलाह देता है। कभी-कभी हवेली और उससे सटे कब्रिस्तान में वो बूढ़ा संदिग्ध रूप से भटकती हुई नजर आता है। उसके बाद एक के बाद एक भयानक घटना हवेली में घटने लगता है। हवेली के अंदर एक के बाद एक रहस्यमय हत्याएं होते ही रहता है। एक और अलौकिक घटनाओं का प्रवाह, दूसरी ओर अनीता की मौसी और उसके भाई विक्रम द्वारा सुनील को अनीता के जीवन से हमेशा के लिए दूर करने की साजिश चलता ही रहता है। इस तरह घटना आगे बढ़ता है। विभिन्न घात प्रतिघात और घटनाक्रम के माध्यम से बहादुर सुनील आखिरकार इस हवेली के भयानक इतिहास और हवेली के सभी रहस्य में से पर्दा उठाने को कामयाब होता है और अपने कुछ दोस्तों की मदद से वो खुद के और अपने प्रेमिका अनीता के खिलाफ साजिश को उजागर करने में सक्षम होता है और एक चर्च के अंदर उस नापाक शैतान को होली वाटर के मदद से ख़त्म कर देता है।
उस समय के हिसाब से अगर इस फिल्म का मूल्यांकन किया जाए तो इसके हॉरर सीक्वेंस और सारे मर्डर्स काफ़ी डरावने हैं। फिल्म की शुरुआत में अनिल धवन और प्रीति सप्रू की कार उस पुरानी हवेली के सामने खराब हो जाता है और हवेली में वो पनाह लेता है और फिर शैतान के हाथों उन दोनों का हत्या का दृश्य बहुत ही खौफनाक है। इसके बाद हवेली के सफाई कर्मी शंकर की बेदर्दी से हत्या का दृश्य भी बहुत ही डरावना था। क्लाइमैक्स सीन भी दम घुटने वाला है, लेकिन कुछ कलाकारों की परफॉर्मेंस थोड़ी और बेहतर होनी चाहिए थी। भूत की कहानी के अलावा इस फिल्म में सुनील और अनीता की प्रेम कहानी भी दिल को छू जाती है। इस फिल्म में रामसे भाइयों ने शैतानी शक्ति के विपरीत ईसा मसीह या जीसस क्राइस्ट को अच्छी ऊर्जा के प्रतीक के रूप में चित्रित किया। हिंदी फिल्म के लिटिल डेमोन तेज सप्रू ने इस फिल्म में विक्रम की किरदार में यादगार भूमिका निभाए हैं। वही इस फिल्म के मेन विलेन भी है। हालांकि कॉमेडी के नाम पे जो मजाक है वो काफ़ी परेशान करने वाला है। अजीत सिंह के डायरेक्शन में बैकग्राउंड म्यूजिक डराने वाला है। इस फिल्म में रामसे मूवी में इस्तेमाल किया गया वो सारे टिपिकल बैकग्राउंड म्यूजिक का इस्तेमाल किया गया है, जो इस फिल्म को और आकर्षक बनाता है। ramsay brothers ने अपने फिल्मों में हमेशा गाने को अहमियत दिए हैं। भले ही उनके फिल्मों में कम गाने रहते थे, लेकिन उस गाने का क्वालिटी बहुत अच्छा रहता था। फिल्म purani haveli में महज दो गाने हैं, लेकिन उसमें एक गाना सुरेश वाडकर और अनुराधा पौडवाल जी का गाया हुआ कैसे मैं भुलाऊं तेरा प्यार, आता है मुझको याद तेरा प्यार, ये सुनने में अच्छा लगता है। हिंदी फिल्मों के चर्चित विलेन मानेक ईरानी इस फिल्म में शैतान या डेमोन की भूमिका में नजर आए। गंगू रामसे का कैमरा और इस फिल्म के साउंड फिल्म के रोमांचक मिजाज से पूरी तरह मेल खाता है। अनिल धवन, विजय अरोरा और पिंचो कपूर जैसे दमदार वरिष्ठ कलाकारों ने छोटे-छोटे किरदारों में अच्छा प्रदर्शन किया। हालांकि सुनील के रोल में इस फिल्म के नायक दीपक पराशर का किरदार और अमिता के रोल में अमिता नांगिया का अभिनय कुछ जगह पर काफ़ी कमज़ोर है। इस फिल्म की कहानी डॉक्टर जे के आहूजा द्वारा लिखा गया, जो रामसे बैनर के तले बनी फिल्म पुराना मंदिर, तहखाना, veerana और सामरी के भी कहानीकार थे। कफील अजार साहब का डायलॉग बहुत ही ख़ास है, दमदार है। अर्जुन रामसे द्वारा लिखित इस फिल्म की पटकथा, तुलसी और श्याम रामसे का निर्देशन और एडिटिंग बहुत उच्च गुणवत्ता वाला है। जो लोग मॉन्स्टर बेस हॉरर मूवी देखना पसंद करते हैं उन्हें पुरानी हवेली फिल्म बहुत पसंद आएगी। वो इसे एक बार ज़रूर देख सकते हैं।